हेलो दोस्तों, The Knowledge Hub पे आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके सामने Current Affairs का टेस्ट सीरीज़ में टेस्ट नंबर टू। तो चलिए स्टार्ट करते हैं test number two. Question number one, which one of the following Indian has won Richard Dawkins award? निम्नलिखित में से किस भारतीय ने रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार जीता है? गुलजार, जावेद अख्तर, निदा फाजली, सलीम। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, जावेद अख्तर। अब देखिए जावेद अख्तर जो हैं वो पहले भारतीय बन गए हैं जिन्होंने रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड जीता है। साथ के साथ ये अवार्ड जो दी जाती है वो एक यूएस बेस्ड संस्था है जिसका नाम है एथिस्ट अलायंस ऑफ अमेरिका, नास्तिक गठबंधन अमेरिका, इसके द्वारा दिया जाता है ये award. Question number two, world environment day is celebrated on, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? Fifth June, eighth June, twenty second May, twenty second April. जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है A, world environment day fifth June को मनाया जाता है। अब वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे इस साल जो थीम रखा गया था वो था बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता, और इस साल जो होस्ट कंट्री थी इसकी वो है कोलंबिया। साथ के साथ आपको अदर ऑप्शंस जो हैं जैसे एट्थ जून को वर्ल्ड ओशंस डे मनाया जाता है, विश्व महासागरीय दिवस, और जैविक विविधता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये ट्वेंटी सेकेंड मई को मनाया जाता है, international day of biological diversity. साथ के साथ जो पृथ्वी दिवस है वो बाईस अप्रैल को मनाया जाता है। तो ये बाकी के ऑप्शंस में ये चारों आपके थे। Next question, the lake is, question number three, the lake is recently news for turning its water pink. It is 500 kilometre away from Mumbai. Name the lake. झील अपने पानी को गुलाबी करने के लिए हाल ही में खबरों में है। यह मुंबई से 500 किलोमीटर की दूरी पर है। झील का नाम बताइए। कोलेरू, पुलिकट, लोनार, चिलिका। जल्दी से दीजिए सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, ये महाराष्ट्र में है लोनार। और साथ के साथ ये ध्यान रखिएगा कि ये एल्गी के रिएक्शंस के कारण इसका कलर पिंक हुआ है, हालांकि अभी इसमें और भी रिसर्च होने बाकी हैं। अब बाकी के जो लेक्स आपके ऑप्शंस में थे जैसे कोलेरू, कोलेरू है आंध्र प्रदेश में, ये रामसर जगह में है। भारत में कुल सैंतीस रामसर जगह है, रामसर साइट्स हैं जो कि वेटलैंड्स होते हैं, आर्द्र भूमि होती है जो कि जैव विविधता के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण होती हैं वेटलैंड्स, उनको रामसर वेटलैंड्स के अंतर्गत रखा जाता है, जिसके लिए काफ़ी ज़्यादा कंसर्न दिखाने की ज़रूरत होती है। इसके बाद पुलिकट, पुलिकट जो है ये इंडिया में second largest salt water lake है, खारे पानी की दूसरी सबसे बड़ी झील है। सबसे बड़ी झील है चिलिका जो कि है उड़ीसा में, और पुलिकट है आंध्र प्रदेश में। Question number four, Galwan river valley was recently news, the river flows through. Galwan नदी घाटी हाल ही में खबरों में थी, यह नदी बहती है लद्दाख, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर।
तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, लद्दाख। अब देखिए चाइनीज इंट्रूजन के कारण जो है ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा है ये क्षेत्र की चाइना बहुत अंदर तक LAC के Line of Actual Control के वास्तविक नियंत्रण रेखा के काफ़ी अंदर तक आ गया था। हालांकि धीरे धीरे उसके वापस जाने की भी खबरें आ रही हैं। तो ऐसे में अक्साई चीन जो चाइना ने कैप्चर करा हुआ है, लद्दाख का ही इलाका है लेकिन चाइना ने कैप्चर करा हुआ है, उससे और लद्दाख इन क्षेत्रों से होकर बहती हैं कौन सी नदी? तो ये गलवान नदी। और ये गलवान नदी जो है वो श्योक नदी की सहायक नदी है, साथ के साथ श्योक नदी ट्रिब्यूटरी है, सहायक नदी है इंडस की। अब जो है Baghjan, question number fifth, Baghjan gas well is in which state? Baghjan gas कुआं किस राज्य में है? नागालैंड, असम, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, असम। देखिए बगजान जो है तिनसुकिया जिले में है आसाम के, और ये बिल्कुल यहाँ पर गैस का जो कुआं है उसमें आग लगने के कारण काफ़ी खबरों में रहा है ये। Question number six, who has been appointed as Goodwill Ambassador to the poor by the United Nations Association for Development and Peace, UNADP के द्वारा किसको सद्भावना राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो पद्मलक्ष्मी, प्रियंका चोपड़ा, एम नेत्रा, श्रव्या अनप्पा रेड्डी। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, एम नेत्रा। देखिए दो आपको यहाँ पे ऑप्शंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो एम नेत्रा जिनको गुडविल एम्बेसडर यूएनएडीपी ने नियुक्त किया है, तमिलनाडु की रहने वाली हैं, और दूसरी जो एक इंडियन अमेरिकन गर्ल हैं, दस टेन ईयर्स की ही हैं, जिनको डोनाल्ड ट्रंप ने नर्सेस और जो फायर फाइटर्स जैसे आप कहेंगे कि आ, जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ रहे हैं, तो जितने भी लोग लगे हुए हैं कोरोना वायरस से लड़ने के लिए, उन सबको एक तरह से कुकीज़ वगैरह देने के लिए बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे बच्चों ने दिया है। तो उसमें से ये भी एक हैं जिनका नाम है श्रव्या अनप्पा रेड्डी, इनको डोनाल्ड ट्रंप ने पुरस्कृत किया है। Question number seven, an integrated flood warning system has launched in Mumbai, name the system. Mumbai में एक एकीकृत बाढ़ चेतावनी प्रणाली शुरू की गई है, प्रणाली का नाम बताइए। एम फ्लोज, ए क्यू आई, सफर, आई फ्लोज। तो दोस्तों इसका सही आंसर है डी। ये जो आई फ्लोज है जिसका मतलब ही है इंटीग्रेटेड फ्लड वार्निंग सिस्टम, ये एक तरह से छः से लेकर बहत्तर घंटे पहले ही आपको अलार्म दे देगी कि इस एरिया में बाढ़ आने वाला है, तो प्लीज़ इस एरिया से आप सुरक्षित जगह पर चले जाएं। तो ये आजकल जैसे मानसून आने का समय है तो मानसून के समय बाढ़ आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं जो पश्चिमी तट है इंडिया का, उन एरियाज़ में। Question number eight, an Indian born American scientist has won world food prize, name the scientist. एक भारतीय मूल के अमेरिकी वैज्ञानिक ने विश्व खाद्य पुरस्कार जीता है, वैज्ञानिक का नाम बताइए। डॉक्टर रतन लाल, विवेक लाल, सिद्धार्थ मुखर्जी, सतीश त्रिपाठी। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर।
तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, डॉक्टर रतन लाल। देखिए इनको वर्ल्ड फूड, फूड प्राइज दिया गया है और इन्होंने मृदा, मृदा जो आप कह सकते हैं कि सॉइल डेवलपमेंट का काम किया है, जिससे कि प्रोडक्शंस को बढ़ाया जा सकता है, क्योंकि आज के दौर में जिस तरह से क्लाइमेट चेंजेस का खतरा है या बहुत सारे अदर जो नेचुरल, अ, रिसोर्सेज का अभाव है, ऐसे में ऐसे तरह के टेक्नोलॉजी, अ, सॉइल में यूज़ करके उन्होंने प्रोडक्शन को बढ़ाया है। तो वो एक बहुत ही बड़ी बात है जिसके कारण डॉक्टर रतन लाल को दिया गया है world food prize two twenty, twenty twenty. और साथ के साथ पिछले साल 2019 में इनको जापान सरकार ने भी पुरस्कृत किया था। इसके बाद जो इंडियन अमेरिकन विवेक लॉ-, लॉल हैं, उन्होंने, आ, उनको नियुक्त किया गया है कैलिफोर्निया स्थित जनरल एटॉमिक्स ग्लोबल कॉरपोरेशन, आ, का जो हेडक्वार्टर है उसमें इनको चीफ एग्जीक्यूटिव नियुक्त किया गया है। साथ के साथ एक सिद्धार्थ मुखर्जी और सतीश त्रिपाठी, इनको न्यूयॉर्क, अ, में फिर से इकॉनमी को रिवाइव करने के लिए, अर्थव्यवस्था को फिर से पटरी पर लाने के लिए इनको एक जो कमीशन गठित की गई है उनका मेंबर बनाया गया है। सिद्धार्थ मुखर्जी हैं, जाने माने फिजिशियन हैं और इन्हों-, इनको पुलित्जर प्राइज़ भी मिल चुका है। पुलित्जर प्राइज़ जो जनरली जर्नलिज्म या किसी नॉन फिक्शंस के लिए दिया जाता है, तो मतलब जो कुछ चीज़ें लिखने के लिए, मतलब आर्टिकुलेशन के लिए दिया जाता है। तो और दूसरे हैं एजुकेशनिस्ट हैं सिद्धार्थ सतीश त्रिपाठी, इनको भी मिला है, अ, इनको भी इसमें नियुक्त किया गया है। Question number 9, India retained its 108 position in FIFA ranking 2020, which country top the ranking? Bharat 108वें स्थान को बरकरार रखा है फीफा रैंकिंग में, किस स्थान ने टॉप किया है, किस देश ने टॉप किया है? तो फ्रांस, बेल्जियम, ब्राज़ील, इंग्लैंड। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी। देखिए भारत तो 108 पर पहले भी था 2019 में और इस साल भी 108 पर है, लेकिन ये जो बाकी के ऑप्शंस हैं उसमें सब टॉपर्स ही हैं, जैसे बेल्जियम नंबर 1 है, फ्रांस नंबर 2 है, ब्राज़ील नंबर 3 है और इंग्लैंड नंबर 4 है। Question number 10, which state government has launched Panchvati Yojana? किस राज्य सरकार ने पंचवटी योजना की शुरुआत की है? सिक्किम, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, गुजरात। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, हिमाचल प्रदेश। अब देखिए ये सीनियर सिटीजन्स के लिए लॉन्च किया गया है पंचवटी योजना, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण सीनियर सिटीजन्स को खतरा अधिक है, तो इसमें पंचवटी जो है पार्क का निर्माण किया जाएगा only for city senior citizens. इसके बाद जो है एक और आपको ध्यान रखना है, आंध्र प्रदेश का जगन मोहन सरकार ने लॉन्च किया है जगन्ना चेदोडू। तो ये जो है नाई, दर्जी, धोबी इत्यादि जो, आ, गरीब तबके के ऑक्यूपेशन वाले लोग हैं, आजीविका वाले लोग हैं, उनको वित्तीय सहायता प्रदान करेगी जगन्ना, आ, चेडोडू। इसके बाद एक और चीज़ कि आंध्र प्रदेश पहला राज्य बन गया है जिसने ऑनलाइन जो है वेस्ट मैनेजमेंट के लिए चीज़ें जारी कर दी हैं। इसके बाद एक तरह से एक्सचेंज जारी किया है। Question number 11, recently China set a record to reach the deepest point of earth, name the deepest point. हाल ही में चीन ने पृथ्वी के सबसे गहरे बिंदु तक पहुंचने का रिकॉर्ड बनाया, सबसे गहरे बिंदु का नाम बताइए। Mariana Trench, Java Trench, Queen Maryland, Kola. जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर।
तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, मैरियाना ट्रेंच। देखिए मैरियाना ट्रेंच है प्रशांत महासागर में सबसे गहरा पॉइंट जो है वो मैरियाना ट्रेंच है। ये पूरा अगर कॉन्टिनेंट की बात करें या महासागर की बात करें तो प्राकृतिक तौर पर मैरियाना ट्रेंच सबसे गहरा पॉइंट है। इसके बाद अगर हम हिंद महासागर की बात करें तो सबसे गहरा बिंदु जो है वो जावा ट्रेंच है। और अगर हम केवल महाद्वीप की बात करें तो ऐसे में प्राकृतिक तौर पर जो सबसे गहरा बिंदु है वो है क्वीन मैरीलैंड। ये कहाँ पर है? तो ईस्टर्न अंटार्कटिका में है। और साथ के साथ जो हमने आर्टिफिशियल तौर पर आज तक जो सबसे गहरे पोजीशन तक हम पहुँचे हैं, सबसे डीपेस्ट पॉइंट तक हम पहुँचे हैं, वो रसिया में स्थित है कोला, ठीक है, जिसको कहते हैं कोला सुपरदीप बोरहोल। तो उसको ड्रिल किया गया है, उतना 12 किलोमीटर के आसपास तक उस ड्रिलिंग हुई है। Question number 12, the Pune based Defence Institute of Advanced Technology has developed nano technology based disinfectant spray to fight against COVID nineteen. Name the spray. Pune स्थित Defence Institute of Advanced Technology ने कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ने के लिए नैनो टेक्नोलॉजी आधारित कीटाणुनाशक स्प्रे विकसित की है। स्प्रे का नाम दें। अर्पित, आरोग्य सेतु, सुकन्या, अनन्या। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि इस कीटाणुनाशक का जो नाम है वो है अनन्या। साथ के साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि इंडियन एयरफोर्स ने एक पॉड जो अर्पित नाम से है तो उसको लॉन्च किया है, जो कि गंभीर रोगियों को निकालने में काफ़ी मदद मिलेगी इस अर्पित से। इसके बाद आरोग्य सेतु जो ऐप है ये ट्रैकर ऐप है कि किस क्षेत्र में कितने कोरोना संक्रमित मरीज हैं और एक तरह से हॉटस्पॉट एरिया कौन सा है, ये सब आपको आरोग्य सेतु ऐप से मिल जाएगा। इसके बाद question number 13, recently Uttarakhand declared its new summer capital, name the capital. हाल ही में उत्तराखंड ने इसे नई ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया है। राजधानी का नाम बताइए। हरिद्वार, नैनीताल, गैरसैंण और मसूरी। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, गैरसैंण। अब देखिए ये जो समर कैपिटल उत्तराखंड की है वो है गैरसैंण और विंटर कैपिटल जो है शीतकालीन कैपिटल वो रहेंगी देहरादून ही। और इससे पहले तक पूरा देहरादून एकमात्र कैपिटल था और जो नैनीताल है वहाँ पर उत्तराखंड का हाईकोर्ट स्थित है। Question number 14, under which scheme of Indian Navy the government of India under the mission is providing assistance to foreign countries in dealing with COVID nineteen? किस योजना के तहत भारतीय नौसैनिक जो है दूसरे देशों को सहायता प्रदान कर रहे हैं कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए? तो ऑप्शंस हैं ऑपरेशन समुद्र, मिशन समुद्र, मिशन सागर, ऑपरेशन राहत, वंदे भारत अभियान। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर।
तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, मिशन सागर। अब देखिए मिशन सागर के तहत जो है वैसे पांच जो आइलैंड कंट्रीज़ हैं जैसे कि मालदीव, मॉरिशस, सिचिल्स, कोमोरोस और मेडागास्कर, ये सब मेनली हिंद महासागर में स्थित हैं, आइलैंड कंट्रीज़ हैं, छोटे-छोटे कंट्रीज़ हैं। तो इनको मिशन सागर के तहत कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए एस सी क्यूज, आपको पता होगा कि हाइड्रोक्लोरोक्सी क्विनिन जो है उसका सबसे बड़ा प्रोड्यूसर ही इंडिया है, करीब विश्व का सेवेंटी परसेंट इंडिया में ही प्रोड्यूस किया जाता है। एंटी मलेरियल ड्रग है जो कि कोविड नाइन्टीन से आ, एक तरह से इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़ में उसको लाया गया था। इस इनफैक्ट यूएस में काफ़ी ज़्यादा हमने सप्लाई किया है। तो मिशन सागर के अंतर्गत इन पांचों कंट्रीज़ को मॉरिशस, सिचिल्स, कॉमरोस, मेडागास्कर को हमने जो है असिस्टेंस दिया है लड़ने के लिए कोविड नाइन्टीन से। इसके बाद ऑपरेशन समुद्र सेतु जो है वो मालदीव में फंसे हुए भारतीयों को लाया गया है ऑपरेशन समुद्र सेतु के द्वारा। इसके बाद ऑपरेशन राहत जो है ये 2015 में लॉन्च किया गया था भारतीय नौसैनिक के द्वारा, वहाँ पर जो फंसे हुए थे, यमन में जो फंसे हुए थे भारतीय, उनको वापस लाने के लिए। और वंदे भारत अभियान ये कोविड नाइन्टीन के दौरान एक और अभियान जारी किया गया था जिसके तहत जो हवाई मार्ग से जो विदेश में फंसे हुए भारतीय हैं उनको लाया गया है। Question number 15, A group of eight democracies have launched inter-parliamentary alliance on China. Which of the following country is not a part of it? आठ लोकतंत्रों में से एक समूह ने के एक समूह ने चीन पर अंतर संसदीय गठबंधन शुरू किया है। निम्नलिखित में से कौन सा देश इसका हिस्सा नहीं है? भारत, यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, इंडिया। अब देखिए ये आठ कंट्रीज कौन-कौन सी हैं ये आपको ध्यान रखना है। US, Germany, UK, Japan, Australia, Canada, Sweden, Norway, ये आठ कंट्रीज हैं जो आईपेक जो अभी डिज़ाइन किया गया है कि एक तरह से चाइना को माना जा रहा है कोविड नाइन्टीन क्रिएटर, कि कोविड नाइन्टीन के बारे में इंफॉर्मेशन चाइना ने छुपाया है, तो ऐसे में किस तरह से चाइना को आइसोलेट किया जाए इसके लिए एक टीम बना ली गई है, ग्रुपिंग कर ली गई है आईपैक के रूप में। अब ये भी चीज़ है कि मैंने ये जो ऑप्शन लिया था इंडिया, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया, ये भी एक तरह से एशिया पिवोट, एशिया पिवोट का ये मतलब है कि यूएस का एक प्लान है चाइना को घेरने का। जिस तरह से चाइना स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स या सीपैक या आपका B R I border road initiative, इन तरह की चीज़ों से पूरे दुनिया में अपना दबदबा बना चुका है, तो ठीक उसी तरह से चाइना को काउंटर करने के लिए ये चारों कंट्रीज जो हैं इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएस, इन्होंने क्वाड स्ट्रेटेजिक ग्रुप बनाया हुआ है। क्वाड का मतलब क्वाड्रिलेटरल, चार कंट्रीज हैं इसके अंतर्गत, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। Question number 16, recently a task force for women and child development has been constituted under the chairmanship of, किसकी अध्यक्षता में महिला और बा, बाल विकास के लिए एक टास्क फोर्स विकसित की गई है? A Maneka Gandhi, B Jaya Jaitley, C Smriti Irani, D Rekha Sharma. जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर।
तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, जया जेटली। अब देखिए, विमेन और चाइल्ड मिनिस्ट्री ने जया जेटली के नेतृत्व में एक कमेटी, एक टास्क फोर्स गठित किया है और जिसका मेन काम होगा lowering, lowering maternal mortality rate, मातृ मृत्यु दर कम करना, पोषण में सुधार, इंप्रूव न्यूट्रिशनल लेवल्स और उन मुद्दों की जांच करें जो मातृत्व से संबंधित हैं, examine issues that are related age of motherhood. तो इन चीज़ों से संबंधित इस पर ये पूरा विस्तार से रिपोर्ट तैयार करेंगी। Question number 17, to continue providing efficient renewable power and resilient energy system in the future, power ministry has launched which initiative? भविष्य में कुशल अक्षय ऊर्जा और लचीला ऊर्जा प्रदान करने के लिए ऊर्जा मंत्रालय ने कौन सी पहल शुरू की है? E power, e solar, I commit, I resolve. जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, आई कमिट। देखिए आई कमिट जो है वो एक तरह से जितने भी गवर्नमेंट ने लॉन्च किया हुआ है, जैसे पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, जैसे उदय स्कीम, जैसे लॉन्च किया हुआ है सौभाग्य सहज बिजली हर घर योजना, इन सबको एक तरह से चिन्हित करके और इनमें से रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ाने के लिए एक तरह से कमिटमेंट शुरू कर दिया है गवर्नमेंट ने, सो that कि भारत को बहुत ही ज़्यादा एनर्जी रिच और एनर्जी सरप्लस कंट्री बनाया जा सके। Question number 18, who has been declared EY World Entrepreneur of the Year 2020? वर्ष 2020 का EY world entrepreneur किसे घोषित किया गया है? उदय कोटक, नारायण मूर्ति, ओलिविया लुम, किरण मजुमदार शॉ। तो दोस्तों इसका सही आंसर है डी, किरण मजुमदार शॉ। अब देखिए कि जितने भी लोग हैं इन चारों लोगों को ये अवार्ड मिल चुका है। जो नारायण मूर्ति हैं उनको 2005 में, उदय कोटक हैं कोटक महिंद्रा के चीफ, उनको 2014 में, किरण मजुमदार शॉ इनको 2020 में, और एक चीज़ ये तीन भारतीय ही हैं जिनको मिला हुआ है ये award, E and Y entrepreneur of the year award. इसके बाद ओलिविया लुम को ये 2011 में ये पहली महिला हैं जिनको मिला है ये अवार्ड, तो इसलिए मैंने इसको ऑप्शन में डाला हुआ है कि पहली महिला कौन है, तो ओलिविया लुम ये सिंगापुर की हैं। इसके बाद एक और जो उदय कोटक से रिलेटेड चीज़ है कि जो CII है, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, तो उसका आपको चेयरमैन बनाया गया है उदय कोटक को, ठीक है। सीईओ कोटक महिंद्रा बैंक के हैं ये, तो इनको ही बनाया गया है CII का chairman. Question number 19, on the occasion of World Environment Day, Environment Ministry launched a scheme to emphasize an urban forestry. Name the scheme. विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर पर्यावरण मंत्रालय ने शहरी वानिकी पर जोर देने के लिए एक योजना शुरू की। योजना का नाम बताइए। नगर वन, नगर कानन, शहर अरण्य, नगर अरण्य। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर।
तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, नगर वन। अब देखिए नगर वन जो है इसके तहत 200 अर्बन नगरीय वन या शहरी वन जिसको आप कह सकते हैं, अगले पाँच वर्ष में देश भर में 200 शहरी वन को विकसित करने की योजना है। और जो पुणे का वर्जे है, वर्जे शहरी वन है, वो एक रोल मॉडल की तरह इसके लिए काम होगा कि वो जो शहर के बीचों बीच बनाया गया है वर्जे, तो वैसा ही करीब करीब 200 शहर, शहरों के अंतर्गत, विभिन्न शहरों के अंतर्गत 200 ऐसे अर्बन फॉरेस्ट्री बनाने की योजना है। Question number 20, Ministry of Urban Affairs has launched an internship program for fresh engineers engineering graduate. Name the program. शहरी मामलों के मंत्रालय ने नए इंजीनियरिंग स्नातकों के लिए एक इंटर्नशिप कार्यक्रम शुरू किया है। कार्यक्रम का नाम बताइए। एम, स्वयं, तुलीप, रिसोर्स। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, तुलीप। ये तुलीप योजना आपको ध्यान रखना है कि इंजीनियरिंग स्नातकों के लिए अर्बन मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है। और साथ के साथ जो अटल इनोवेशन मिशन है, ये अटल इनोवेशन मिशन ये फ्लैगशिप स्कीम है नीति आयोग के द्वारा, जिसके तहत कि इनोवेशन को बढ़ावा दिया जाता है। जो स्वयं है वो study webs of active learning for young aspiring minds इसका फुल फॉर्म है। और ये एक तरह से बड़े पैमाने पर ओपन आप कह सकते हैं ऑनलाइन कोर्स प्लेटफॉर्म है। Question number 21, agriculture ministry has launched a scheme to assist the cooperative institutions to access innovative ideas of young professionals. Name the scheme. कृषि मंत्रालय ने युवा पेशेवरों के नवीन विचारों तक पहुंचने के लिए सहकारी संस्थाओं की सहायता के लिए एक यो, योजना शुरू की है। योजना का नाम बताइए। किसान मित्र, किसान सहयोग, सहकारी यात्रा, सहकार मित्र। तो दोस्तों इसका सही आंसर है डी, सहकार मित्र। देखिए सहकार मित्र जो है ये एक तरह से कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को नए जो यूथ्स हैं उनको कोऑपरेटिव सोसाइटी को मदद कैसे करनी है, नए नए कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ कैसे बनाने हैं, किस तरह से कोऑपरेटिव सोसाइटी की मदद से लोगों को रोज़गार सृजन करना बताना है, तो ये इसके लिए लॉन्च किया गया है। और ये एक तरह से आ, सहकारी समितियों के व्यवहारिक प्रदर्शन और उनको सीखने का अवसर भी उनको प्रदान करेगा ये योजना, ठीक है। और इसके लिए फार्मर प्रोड्यूसिंग ऑर्गेनाइजेशंस में भी बनाया जाएगा, सो that कि एक तरह से कह सकते हैं आप कि कृषि क्षेत्र में लोगों को जो नए टेक्नोलॉजी या न्यू यूथ है जिसको एग्रीकल्चर के बारे में नॉलेज है उनको प्रमोट करने के लिए कि जैसे वेस्टर्न इंडिया में कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ होती हैं तो वैसा ही सिस्टम कुछ दूसरे क्षेत्रों में भी हो और न्यू टेक्नोलॉजी न्यू आइडियाज़ के साथ, तो इसके लिए इसको सहकार मित्र के रूप में लॉन्च किया गया है। Question number 22, Changpa community lives in which part?
चांगपा समुदाय किस हिस्से में रहता है? लद्दाख, जम्मू कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, लद्दाख। अब देखिए ये न्यूज़ में इसलिए था कि जो चीन की सेना का घुसपैठ हुआ है, इंट्रूजन हुआ है, उस कारण से जो चुम चंबुर और डेमचोक का क्षेत्र है, जहाँ पर चारागाह के रूप में ये लोग प्रयोग करते थे चांगपा समुदाय के लोग, वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुआ है। ठीक है, वो काफ़ी ज़्यादा कैप्चर कर लिया गया है चीनी आर्मी के द्वारा, तो इसलिए ये काफ़ी न्यूज़ में रहा है। तो आपको चांगपा कम्युनिटी ध्यान रखना है कि कहाँ से है, तो लद्दाख से है। Question number 23, Chhattisgarh government has started a scheme to reduce mental stress and depression. The scheme is. Chhattisgarh सरकार ने राज्य में पुलिसकर्मियों के मानसिक तनाव और डिप्रेशन को कम करने के लिए डैश अभियान की शुरुआत की है। न्याय स्पंदन, मिशन भागीरथ, मिशन काकतीय या ककातिया। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, स्पंदन। अब देखिए न्याय जो है ये भी छत्तीसगढ़ की योजना है, राजीव गांधी न्याय योजना जो है ये फार्मर्स के लिए है, उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस दिए जाने के लिए है। जो स्पंदन है ये पुलिसकर्मी के लिए है। बाकी जो हैं मिशन भागीरथ और मिशन ककातिया, ये एक तरह से ये दोनों स्कीम है तेलंगाना सरकार की। मिशन भागीरथ, देखिए भागीरथ हालांकि है उत्तराखंड में, लेकिन मिशन भागीरथ जो है वो तेलंगाना सरकार की है, तो इसलिए ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है डिफरेंट एग्जाम्स में। तो मिशन भागीरथ ये सेफ ड्रिंकिंग वाटर, शुद्ध शुद्ध पेयजल ये हर घर तक पहुंचाने की योजना है तेलंगाना सरकार की। और मिशन ककातिया जो है वो जो स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स हैं, जो छोटे और सीमांत किसान हैं, उनको एक तरह से वित्तीय सहायता देना, ठीक है, ये लॉन्च किया गया है तेलंगाना सरकार के द्वारा। ये सब पुरानी योजना है। Question number 24, Vande Utkal Janani has become state song of which state? Vande Utkal Janani किस राज्य का राज्य गीत बन गया है? वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, उड़ीसा। अब देखिए वंदे उत्कल जो है इसको लिखा है लक्ष्मीकांत महापात्रा ने, और ये जो है पहली बार इसको 1912 में जो एक कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन फाउंड किया गया था, सोशल और कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन उत्कल सम्मिलनी, उसके द्वारा इसको काफ़ी पॉपुलराइज किया गया। जैसे इनकलाब जिंदाबाद को पॉपुलराइज किया था भगत सिंह ने, ठीक है। तो ये हो गई बात 1912 से। 1936 में जब उड़ीसा बिहार से अलग होकर एक अलग राज्य बन गया तो ये बहुत ज़्यादा और पॉपुलर हो गया वंदे उत्कल जननी। और उन्नीस सौ चौरानवे में, 1994 में इसको सत्र के अंत में, हर एक जो विधानसभा का सत्र होता है उसके अंत में इसको गाया जाता है 1994 से। क्वेश्चन नंबर 25, आज का लास्ट क्वेश्चन, घर घर निगरानी mobile application is launched by which state government? घर घर निगरानी मोबाइल एप्लीकेशन किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? पंजाब, गुजरात, उड़ीसा, महाराष्ट्र। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, पंजाब। देखिए पंजाब सरकार ने इसको लॉन्च किया है ताकि घर घर निगरानी रखी जा सके। कोविड नाइन्टीन के कारण बहुत ही ज़्यादा केसेस बढ़ रहे हैं इंडिया में कोविड नाइन्टीन के, तो ऐसे में हर गवर्नमेंट अपने तरीके से कोशिश कर रही है कि किस तरह से इसको कम किया जा सके, किस तरह से आगे फैलने से रोका जा सके। तो ऐसे में पंजाब सरकार ने लॉन्च कर दिया है घर घर निगरानी। तो दोस्तों इसके साथ ही ये जो Current Affairs के टेस्ट नंबर टू हैं उसके सारे क्वेश्चंस मैंने आपके सामने रखे। दोस्तों अब आप मेरे telegram channel से भी जुड़ सकते हैं, वहाँ पे भी आप क्विज़ दे सकते हैं, तो मैं उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much.